उठना होंगा तुझे, हाँ उठना होंगा चाहता है अगर कि नाम तेरा भी हो तू भी कुछ ऐसा करे कि तुझे खुट पर गर्व हो तेरे नजरों में तेरी एक अलग पच्छान मने तो उठना होंगा तुझे इस दुनिया में तुझे कई रास्ते मिलेंगे अपनी मनजिल तुझे खुद पाना है दुनिया तुझे सिर्फ और सिर्फ सजेशंसी देंगी लेकिन तुझे अपना रास्ता खुद चुनना है और मनजिल तक खुद आगे बढ़ना है हाँ हो सकता है और होगा ही कि उन रास्तों पर तुझे को कमजोर समझे मनजिल तो तुझे पता है, रास्ता भी तुझे पता है, अब बस जरूरत है, तो determination की, दुरूर संकल्प की, याने तिरा इरादा, तेरे लक्ष के प्रति पक्का करना होगा, dedication की, उस लक्ष को पाने के लिए खुद को समर्पित करना होगा, discipline की, उस लक्ष को पाने अपने उ दूर करना होगा, हाँ, यहाँ एक कटिंडिसियन होगा, लेकिन तुझे लेना पड़ेगा मेरे दोस्त, क्योंकि तेरा लक्ष तेरी महनत में है, और तेरी महनत तेरी लगन में, और ये लगन तभी तेरे पास आएगी, जब तो तेरे रास्ते की बीच आने वाली, सभी तक को अच्छे से तराशना पड़ेंगा, तेरी चमक भी तभी दिखाई देंगी, जब तराश्ते समय तुझे दर्द या तड़फ सेन करने की हिम्मत होगी, क्योंकि बोलते हैं न, हीरे को भी एक तड़फ होती है, तुझे दर लगेंगा, तुझे दर लगेंगा कि क्या होग अगर मनजिन नहीं मिली, तो क्या होगा, तो टेंचन मतले मेरे दोस्त, क्योंकि तुझे खुद को बोलना है, कि चलता रहूंगा पतपर, चलने में माहीर बन जाओंगा, या तो मनजिन मिलेंगी, या तो अच्छा मुसाफिर बन जाओंगा, अगर सोच रहा है तुझे कभी तेरा हार मानने का मन करेंगा, लेकिन दुखना मत, याद करना तेरे लक्ष को, कहना होगा तुझे खुद से, क्यों और क्या मक्सद है उस लक्ष को पाने का, कहना होगा तुझे खुद से, थोड़ा और यार, बस थोड़ा और, ये वक्त तेरे लिए नहीं रुकने व इसका मतलब वो हारा नहीं है, वो एक लंबी चलान के लिए तैयारी कर रहा होता है, पागले तू, कुछ नहीं कर सकता, टाइम पास कर रहा है, हमेशा अखिले रहता है, ये शब्द, ये वर्ट्स तुझे आसपास हमेशा सुनाई देंगे, तुझे उन्हें इग्नोर करना हो क्योंकि एक दिन ऐसा आएंगा, मुह तेरा खुलेंगा, एक दिन ऐसा आएंगा, मुह तेरा खुलेंगा, और शान लोग रहेंगे, और जो तु पाना चाहता है, बस यहीं वक्त है, लिखा दे दुनिया को, तु भी कुछ कर सकता है, तेरी मंजिल पर एक जगए ऐसी भी हो कि उठना होंगा तुझे हाँ उठना होंगा